प्यारे बच्चों, आज मैं पुनः आप लोगों के समक्ष संस्कृत खंड से तीसरा पाठ संस्कृत भाषा या महत्वम लेकर उपस्थित हूँ। इससे पहले भोजस्य औदार्यम, आत्मज्ञ एवं सर्वज्ञ तथा पद्यखंड से पवन दूतिका, संस्कृत व्याकरण से संधि प्रकरण एवं काव्य सौंदर्य के तत्व, रस, अलंकार एवं छंद का वीडियो प्रस्तुत कर चुका हूँ। यदि ये सभी वीडियो आप लोगों ने अच्छे से देखा हो और पढ़ा होगा और ये सभी ठीक से समझ में आया होगा तो मेरे उत्साहवर्धन के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और अधिक से अधिक शेयर करिए, जिससे अधिक से अधिक अन्य बच्चे भी लाभान्वित हो सकें। अब पाठ है बहुत ही महत्वपूर्ण परीक्षा की दृष्टि से तथा संस्कृत भाषा की ज्ञान की दृष्टि से भी यह हर प्रकार से यह पाठ बहुत ही महत्वपूर्ण है। संस्कृत भाषायाः महत्वम, संस्कृत भाषा का महत्व, संस्कृत भाषा की उपयोगिता, संस्कृत भाषा का महत्व। सर्वप्रथम मैं इसके गद्य खंड गद्य खंड को तीन भागों में बांटकर पढ़ता हूँ। धन्यो अयं भारत देशः यत्र समुल्लसति जनमानस पावनी भव्य भावोद्भावनी शब्द संदोह प्रसवनी सुरभारती। विद्यमानेषु निखिलेष्वपि वाङ्मयेषु अस्याः वाङ्मयं सर्वश्रेष्ठं सुसंपन्नं च वर्तते। इयमेव भाषा संस्कृत नाम्ना अपि लोके प्रथिता अस्ति। अस्माकं रामायण महाभारत आदि ऐतिहासिक ग्रंथाः चत्वारो वेदाः सर्वा उपनिषदः अष्टादश पुराणानि अन्यानि च महाकाव्यनाट्यादीनि अस्यामेव भाषायां लिखितानि सन्ति। इयमेव भाषा सर्वासाम् आर्यभाषाणां जननी इति जननीति मन्यते भाषा तत्त्वविद्भिः।
संस्कृतस्य गौरवं बहुविध ज्ञानाश्रयत्वं व्यापकत्वं च न कस्यापि दृष्टेर्विषयः। संस्कृतस्य गौरवमेव संस्कृतस्य गौरवमेव दृष्टिपथम् आनीय सम्यक् उक्ता सम्यक् युक्तम् आचार्य प्रवरेण दंडिना। संस्कृतस्य गौरवमेव दृष्टिपथम आनीय सम्यक उक्तमाचार्य प्रवरेण दंडिना। संस्कृतम नाम दैवी वागन वाख्याता महर्षि भी। यहाँ तक पहले हम इसमें आए कठिन शब्दों को, उनके संधि विच्छेद को समझें, उसके अर्थ को समझें। इसके बाद इस पूरे अनुच्छेद का मैं अनुवाद आपको समझाता हूँ। साथ साथ पढ़ते चलते हैं, जहाँ कठिन शब्द आता है मैं उसको समझाते चलता हूँ। धन्यो अयम भारत देशः, धन्यो अयम धन्यः धन अयम। यहाँ पूर्व रूप संधि होती है, अ जो है इस अवग्रह में बदल जाता है। धन्यो अयम भारत देशः, धन्यो धन्य अयम धन्य है यह भारत देश। यत्र माने जहाँ, समुल्लसति सुशोभित होती है। जनमानस पावनी, जनमानस को, लोगों के मन को, लोगों के चित्त को, लोगों के हृदय को पावनी माने पवित्र करने वाली। भव्य भावोद्भावनी, भव्य भावधन उद्भावनी, भव्य माने सुंदर, उच्च, भाव माने विचारों को, भावों को, उद्भावनी माने उत्पन्न करने वाली। शब्द संदोह प्रसवनी, शब्दों के संदोह माने समूह, शब्दों के समूह को, केवल शब्द नहीं बल्कि शब्दों के समूह, अनेक शब्दों को, शब्दों के समूह को प्रसवनी माने प्रसव माने जन्म देने वाली। सुर भारती, सुर माने देवता, भारती माने वाणी, देवों की वाणी। विद्यमानेषु निखिलेष्वपि, विद्यमानेषु सप्तमी बहुवचन, निखिलेष्वपि, निखिल, निखिलेषु धन अपि, अर्थात निखिलेषु धन अपि। आप लोगों को यण संधि मैंने समझाया, इससे पहले बता दिया है, आप लोग ध्यान देंगे तो यहाँ वा के पहले आधा श आया है, तो यण संधि का विच्छेद करते निखिलेषु धन अपि। निखिल माने होता है संपूर्ण, अर्थात विद्यमान माने वर्तमान में उपलब्ध, निखिल माने समस्त, वांग्मयेश वांग्मय माने साहित्य, अर्थात वर्तमान में उपलब्ध समस्त साहित्यों में अस्या माने इसका वांग्मयम माने साहित्य, सर्वश्रेष्ठम माने सर्वश्रेष्ठ, उत्तम, सर्वोत्तम, सुसंपन्नम और समृद्धशाली, सुसंपन्न वर्तते माने है। इयमेव, इयम धन एव, यह ही अर्थात यही भाषा संस्कृत नामना अपि, नामना धन अपि, नाम से भी लोके माने संसार में प्रतिता अस्ति प्रसिद्ध है। अस्माकं रामायण महाभारत महाभारताद्यय, तो यहाँ हो जाएगा महाभारत आदि धन ऐतिहासिक। यहाँ भी देखिए दिया आया है, अर्थात महाभारत आद्य ऐतिहासिक, महाभारत आदि फिर ऐतिहासिक, तो यह संधि हो जाएगी। ग्रंथा चत्वारो वेदा, चारों वेद, सर्वा उपनिषदा सभी उपनिषद, अष्टादश अष्टधन दस, अष्ट माने आठ, दस माने दस, तो आठ और दस मिलाकर अठारह, पुराणान पुराण, अन्यान च अन्य और अन्य महाकाव्य नाट्यादीन, महाकाव्य और नाटक आदि, अस्याम एव, अस्याम धन एव, इसी ही भाषायाम भाषा में लिखितानि सन्ति लिखे गए हैं। इयम एव, इयमेव, इयम धन एव, यह ही भाषा सर्वासाम आर्य भाषाणाम, सर्वासाम माने समस्त आर्य भाषाणाम आर्य भाषाओं में, समस्त भारतीय भाषाओं में, समस्त आर्य भाषाओं में, भाषाओं की जननी इति माता ऐसा, अर्थात जननी माने माँ, मन्यते माने मानी गई है। भाषा तत्वविद भी, भाषा तत्वों के विद्वानों द्वारा अर्थात भाषा वैज्ञानिकों द्वारा, अर्थात इसी संस्कृत भाषा को ही भाषा वैज्ञानिकों ने समस्त आर्य भाषाओं की जननी माना है। संस्कृतस्य गौरवम, संस्कृत के गौरव को बहुविध ज्ञानाश्रयत्वम, बहुविध माने अनेक, बहु माने अनेक, विध माने प्रकार के, अनेक प्रकार के ज्ञान ज्ञान के आश्रयत्व माने आश्रय स्वरूप अर्थात आश्रय होने से, अर्थात बहु अनेक प्रकार के ज्ञानों का स्रोत का मूल और व्यापकत्वम इसकी व्यापकता, न कस्यापि कस्य धन अब किसी के भी दृष्टेर अविषय, दृष्टि से अविषय माने ओझल अर्थात दृष्टि से परे नहीं है, अर्थात किसी के भी दृष्टि से छुपा नहीं है। संस्कृत से गौरवम एव, संस्कृत के ही गौरवम एव, उसके गौरव को ही दृष्टिपथमानी माने ध्यान में रख करके, दृष्टि में रख करके, समयक उक्ताम, समयक धन उक्ताम माने सत्य ही, उक्ताम माने कहा है। आचार्य सम्यक उक्तमा माने सम्यक धन उक्तम, उक्त धन आचार्य प्रवणेन, अर्थात आचार्यों में श्रेष्ठ दंडी ने सत्य ही कहा है, ठीक ही कहा है। संस्कृतम नाम दैवी वागन वाख्यातया महर्षि भी, अर्थात संस्कृतम माने संस्कृत को, नाम दैवी, दैवी माने ईश्वरी, वाग माने वाणी, अनुख्याता माने कहा है महर्षि भी, अर्थात महर्षियों ने संस्कृत को देववाणी, देवों की वाणी, सुरवाणी कहा है। अब इस अनुवाद को पूरी तरह से हम एक तरफ से इसका अनुवाद देखते हैं। धन्यो अयम भारत देशः, धन्यो अयम भारत देशः यत्र समुल्लसति जनमानस पावनी भव्य भावोद्भावनी शब्द संदोह प्रशमनी सुरभारती। अर्थात यह भारत देश धन्य है। अयम भारत देश धन्य, अर्थात यह भारत देश धन्य है। यत्र समुल्लसत जनमानस पावनी, जहां मनुष्यों के जनमानस, लोगों के, मनुष्यों के चित्त को, मनुष्यों के मन को पवित्र करने वाली, शुद्ध करने वाली, भव्य भावोद्भावनी, अच्छे भावों को उत्पन्न करने वाली, शब्द संदोह प्रशमनी सुरभारती, शब्दों के समूह को जन्म देने वाली देववाणी सुशोभित है। विद्यमानेषु निखिलेष्वपि वाङ्मयेषु अस्याः वाङ्मयं सर्वश्रेष्ठं सुसंपन्नं च वर्तते। विद्यमान माने वर्तमान में उपलब्ध समस्त साहित्यों में इसका साहित्य, अस्याः वाङ्मयम इसका साहित्य सर्वोत्तम और समृद्धशाली है, सुसंपन्न माने समृद्धशाली है। इयमेव भाषा संस्कृत नामना अपि लोके प्रथिता अस्ति। यही भाषा संस्कृत नाम से भी संसार में प्रसिद्ध है। अस्माकं रामायण महाभारत आदि ऐतिहासिक ग्रंथा हमारे रामायण, महाभारत आदि ऐतिहासिक ग्रंथ, चारों वेद, सर्वा उपनिषद सभी उपनिषद समस्त उपनिषद, सभी उपनिषद, अठारह पुराण तथा अन्य महाकाव्य और नाटक आदि इसी भाषा में लिखे गए हैं। इयमेव भाषा सर्वासाम आर्य भाषाणाम जननीति मन्यते भाषा तत्वविद भी भाषा वैज्ञानिक इसी भाषा को, भाषा वैज्ञानिक इसी भाषा को समस्त आर्य भाषाओं की जननी मानते हैं। संस्कृतस्य गौरवम बहुविध ज्ञानाश्रयत्व संस्कृत के गौरव को, संस्कृत का गौरव, संस्कृतस्य गौरवम माने संस्कृत का गौरव, बहुविध ज्ञानाश्रयत्व उसका विविध प्रकार के ज्ञान का आश्रय होना, व्यापकत्वम इसकी व्यापकता, न कस्याप दृष्टिर अविषय। किसी के दृष्टि का अविषय नहीं है, अर्थात किसी के दृष्टि से छिपा नहीं है। संस्कृत से गौरवम एव दृष्टिपथम आनीय। संस्कृत के गौरव को दृष्टि में रखकर, ध्यान में रखकर आचार्य प्रवर आचार्य प्रवर अर्थात आचार्यों में श्रेष्ठ दंडी। दंडी कौन है? दंडी ये संस्कृत के बहुत बड़े आचार्य। तो संस्कृत आचार्यों में सर्वश्रेष्ठ दंडी ने ठीक ही कहा है, सत्य ही कहा है। क्या? संस्कृतम नाम देवी वाकन वाख्याता महर्षि भी। संस्कृत को महर्षियों ने ईश्वरीय वाणी अर्थात देववाणी कहा है। संस्कृत को महर्षियों ने ईश्वरीय वाणी अर्थात देववाणी कहा है। धन्यवाद। आज यहीं तक पढ़ेंगे, आगे के भाग। An important message to all of you.
कोरोना वायरस की इस वैश्विक महामारी में स्वयं को एवं अपने परिवार तथा पूरे समाज को सुरक्षित रखने के लिए घर से बाहर न निकलें। सरकार द्वारा जारी गाइडलाइन का पालन करें एवं अपने अपने मोबाइल में आरोग्य सेतु ऐप अवश्य डाउनलोड करें। Thank you. धन्यवाद।